ऋग्वेद अथ द्वितीय अष्टक का आरंभ। तत्र प्रथमो अध्याय। विश्वानी देव सवितिर्दुर्तानि परासुवा यदभद्रम तन्नसो। अब द्वितीय अष्टक के प्रथम अध्याय का आरंभ है। उसमें एक सी बाईसवें सूक्त के प्रथम मंत्र में सभापति के कार्य का उपदेश किया जाता है। प्रवा से लेके रो दस्यो। पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जब मनुष्यों का योग्य पुरुषों के साथ अच्छा यत्न बनता है, तब कठिन काम भी सहज से सिद्ध हो सकते हैं। पत्नी से लेके हिरण्य दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। पतिव्रता स्त्री विद्यमान अपने पति को प्रसन्न करती और स्त्रीवत अर्थात नियम से अपने स्त्री में रमने वाला पति जैसे दिन रात्रि संबंध से मिला हुआ वर्तमान है, वैसे संबंध से वर्तमान कपड़े और गहने पहने हुए शोभित धर्म युक्त व्यवहार में यथावत प्रयत्न करे। ममतो से लेकर देवा तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य जैसे हम लोगों को प्रसन्न करें, वैसे हम लोग भी उन मनुष्यों को प्रसन्न करें। उत्या से लेके राजपंस्यायो चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। हे मनुष्य, जैसे सुंदर शिक्षा से हम लोगों की आयु को तुम बढ़ाओ, वैसे हम भी तुम्हारी आयु की उन्नति किया करें। आवो से लेके वसुतातिम अग्रे पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे वैद्यजन सबके लिए आरोग्यपन देके रोगों को जल्दी दूर कराते, वैसे सब विद्यावान सबको सुखी करके अच्छी प्रतिष्ठा वाले करें। श्रुतम में से लेके सिंधुर देवी छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। विद्वानों को चाहिए कि सबके प्रश्नों को सुन के यथावत उनका समाधान करें। सतुष्य से लेके अगमन सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे इस संसार में विद्वान जन पुरुषार्थ से अनेकों अद्भुत ज्ञानों को बनाते हैं, वैसे औरों को भी बनाने चाहिए। अस्य सतुषी से लेके सॉरी, आठवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे पुरुषार्थी मनुष्य समृद्धिवान होता है, वैसे सब लोगों को होना चाहिए। जन यो से लेके रितावा, नौवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य परोपकार करने वाले विद्वानों से द्रोह करता है, वह सदा दुखी और जो प्रीति करता है, वह सुखी होता है। सवराधतों से लेके सदमेच्छोद, दसवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्यों को चाहिए कि अपने शत्रु से अधिक युद्ध की सामग्री को इकट्ठी करके अच्छे पुरुषों के सहाय से उस शत्रु को जीते। अघमंता से लेके रथवती, ग्यारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो परमेश्वर परम विद्वान और अपने आत्मा के सकाश से विरोधी नहीं होते और उनके उपदेशों का ग्रहण करें, वे विद्याओं को प्राप्त हुए महाशय होते हैं। एतम से लेके वाजम, बारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो विद्वान मनुष्य पूर्ण विद्याओं को जानने वाले समस्त विद्याओं को पाकर औरों को उपदेश देते हैं, वे यशस्वी होते हैं। मंदामही से लेके निरित, तेरहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो अच्छी शिक्षा से सबको विद्वान करते हुए साधनों से चाहे हुए को सिद्ध करने वाले समर्थ विद्वानों का सेवन नहीं करते, वे अभीष्ट सुख को भी नहीं प्राप्त होते हैं। हिरण्यकर्ण से लेके अस्मय चौदहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो विद्वान मनुष्य व विदुषी पंडिता स्त्री लड़के लड़कियों को शीघ्र विद्वान और विदुषी करते हैं, वह जो वणिक सब देशों की भाषाओं को जान के देश देशांतर और द्वीप द्वीपांतर से धन को ला करके ऐश्वर्य युक्त होते हैं, वे सबको सब प्रकारों से सत्कार करने योग्य हैं। चतवारों से लेके नाध्योत, पंद्रवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जिस राजा के राज्य में विद्या और अच्छी शिक्षा युक्त गुण कर्म स्वभाव से नियम युक्त धर्मात्मा जन चारों वर्ण और आश्रम तथा सेना प्रजा और न्यायाधीश हैं, वह सूर्य के तुल्य कीर्ति से अच्छी शोभा युक्त होता है। ये एक सौ बाईसवां सूक्त और तीसरा वर्ग समाप्त हुआ। अब एक सौ तेईसवां सूक्त का आरंभ है। पृथु से लेके शियाई पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जब प्रातः समय की वेला के गुण युक्त अर्थात शीतल स्वभाव वाली स्त्री और चंद्रमा के समान शीतल गुण वाला पुरुष हो, उसका परस्पर विवाह हो तो निरंतर सुख होता है। पूर्वा से लेके पूर्वहतो, दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
सब कन्या 25 वर्ष अपनी आयु को विद्या के अभ्यास करने में व्यतीत करके पूरी विद्या वाली होकर अपने समान पति से विवाह करके प्रातःकाल की वेला के समान अच्छे रूप वाली हूँ। यदज्ञ भागम से लेके सूर्याय तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जब दो स्त्री पुरुष विद्यावान, धर्म का आचरण और विद्या का प्रचार करने वाले सदा परस्पर प्रसन्न हों, तब गृह आश्रम में अत्यंत सुख का सेवन करने वाले हों। ग्रहम से लेके वसुनाम चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे सूर्य की कांति धाम सब पदार्थों के अगले अगले भाग को सेवन करती है और नियम से प्रत्येक समय प्राप्त होती है, वैसे स्त्री को भी होना चाहिए। भगस्य से लेकर रथेन पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। स्त्रियों को चाहिए कि अपने अपने घर में ऐश्वर्य की उन्नति, श्रेष्ठ रीति और दुष्टों का ताड़न निरंतर किया करें। उदारता से लेकर विभाति छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जब स्त्रियाँ प्रभात समय की वेलाओं के समान वर्तमान अविद्या, मैलापन आदि दोषों को निराले कर विद्या और पाकपन आदि गुणों को प्रकाश करके ऐश्वर्य की उन्नति करती हैं, तब वे निरंतर सुख युक्त होती हैं। अपान्य दत्यभ्य से लेके रथेन सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। इस जगत में अंधेरा उजाला दो पदार्थ हैं, जिनमें सदैव पृथ्वी आदि लोकों के आधे भाग में दिन और आधे भाग में रात्रि रहती है। जो वस्तु अंधकार को छोड़ता है वह उजाले का ग्रहण करता है, और जितना प्रकाश अंधकार को छोड़ता है उतना रात्रि लेती। दोनों पारी से सदैव अपनी व्याप्ति के साथ पाए पाए हुए पदार्थ को ढांपते और दोनों एक साथ वर्तमान हैं। उनका जहाँ जहाँ संयोग है वहाँ वहाँ संध्या और जहाँ जहाँ वियोग होता है अलग होते हैं, वहाँ रात्रि और दिन होता है। जो स्त्री पुरुष ऐसे मिलकर और अलग होकर दुख के कारणों को छोड़ते और सुख के कारणों को ग्रहण करने करते हैं, वे सदैव आनंदित होते हैं। सत श्री रध्य से लेकर सध्य आठवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे ईश्वर के नियम को प्राप्त हो गए होते और होने वाले रात्रि दिन हैं, उनका अन्यथापन नहीं होता। वैसे ही इस सब संसार के क्रम का विपरीत भाव नहीं होता। तथा जो मनुष्य आलस को छोड़कर सृष्टि क्रम की अनुकूलता से अच्छा यत्न किया करते हैं, वे प्रशंसित विद्या और ऐश्वर्य वाले होते हैं। और जैसे ये रात्रि दिन नियत समय आता और जाता, वैसे ही मनुष्यों को व्यवहारों में सदा अपना बर्ताव रखना चाहिए। जानत्यहन से लेके चरंती नौवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
जैसे प्रातः समय की वेला अंधकार से उत्पन्न होकर दिन को प्रसिद्ध करती है, दिन से विरोध करने वाली नहीं होती, वैसे स्त्री सत्य आचरण से अपने माता पिता और पति के कुल को उत्तम कीर्ति से प्रशस्त करके अपने ससुर और पति के प्रति उनके अप्रसन्न होने का व्यवहार कुछ नहीं करे। कन्नेव तन्नवा से लेके विभाति दसवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे विदुषी ब्रह्मचारिणी स्त्री पूरी विद्या, शिक्षा और अपने समान मनमाने पति को पाकर खुशी होती है, सुखी होती है, वैसे ही और स्त्रियों को भी आचरण करना चाहिए। सुसंकाशा से लेके नशंत ग्यारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे प्रातःकाल की वेला नियम से अपने अपने समय और देश को प्राप्त होती है, वैसे स्त्री अपने अपने पति को पाकर ऋतु धर्म को प्राप्त हुई। अश्वावती से लेके उषाश बारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे प्रभात वेला सूर्य के संयोग से नियम को प्राप्त है, वैसे विवाहित स्त्री पुरुष परस्पर प्रेम के स्थिर करने वाले हों। ऋतस्य से लेके चैसियु तेरहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे श्रेष्ठ स्त्री अपने अपने पति आदि की यथावत सेवा करके बुद्धि और ऐश्वर्य को नित्य बढ़ाती है, वैसे प्रभात समय की वेला भी है। ये एक सौ तेईसवां सूक्त और छठा वर्ग पूर्ण हुआ। अब तेरह ऋचे वाले एक सौ चौबीसवें सूक्त का आरंभ है। उषा उच्छंती से लेके चतुष्पदित्य पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। पृथ्वी का सूर्य की किरणों के साथ संयोग होता है, वही संयोग तिरछा जाता हुआ प्रभात समय के होने का कारण होता है। जो सूर्य ना हो तो अनेक प्रकार के पदार्थ अलग अलग नहीं देखे जा सकते। अभिनति से लेके व्यध्योत दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे ये प्रातः समय की वेला विस्तार युक्त पृथ्वी और सूर्य के साथ चलने वाली जितने पूर्व देश को छोड़ती उतने उत्तर देश को ग्रहण करती है तथा वर्तमान और व्यतीत हुई प्रातः समय की वेलाओं की उपमा और आने वालियों की पहली हुई कार्य रूप जगत का और जगत के कारण का अच्छे प्रकार ज्ञान कराती है और सत्य धर्म के आचरण निमित्तक समय का अंग होने से उम्र को घटाती हुई वर्तमान है। वह सेवन की हुई बुद्धि और आरोग्य आदि अच्छे गुणों को देती है, वैसे पंडिता स्त्री हो। ईशा दिवों से लेकर मीनाती तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे अच्छे नियम से वर्तमान हुई प्रातः समय की वेला सबको आनंदित कराती और वह उत्तम अपने भाव को नहीं नष्ट करती, वैसे स्त्रियाँ ग्रस्त धर्म से वर्ते। ओशो से लेके आयुषी नाम चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो स्त्री प्रभात वेला व सूर्य व विद्वान के समान अपने संतानों को उत्तम शिक्षा से विद्वान करती है, वे सबका सत्कार करने योग्य है। पूर्व अधे से लेके पित्रो रूपस्था पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। प्रभात वेला से प्रसिद्ध हुआ सूर्यमंडल का प्रकाश भूगोल के आधे भाग में सदा उजाला करता है और दूसरे आधे भाग में रात्रि होती है। उस दिन रात्रि के बीच में प्रातः समय की वेला विराजमान है। ऐसे निरंतर रात्रि प्रभात वेला और दिन क्रम से वर्तमान है। इससे क्या आया कि जितना पृथ्वी का प्रदेश सूर्यमंडल के आगे होता उतने में दिन और जितना पीछे होता जाता उतने में रात्रि होती। तथा साई और प्रातःकाल की संधि में उषा होती है। इसी उक्त प्रकार से लोगों के घूमने के द्वारा ये साई प्रातःकाल भी घूमते से दिखाई देते हैं। एवं दिशा से लेकर विभाति छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे पतिव्रता स्त्री अपने पति को छोड़ और के पति का संग नहीं करती, वह जैसे स्त्रीवत पुरुष अपनी स्त्री से भिन्न दूसरी स्त्री का संबंध नहीं करता और विवाह किए हुए स्त्री पुरुष नियम और समय के अनुकूल संग करते हैं, वैसे ही प्रातः समय की वेला नियम युक्त देख और समय को छोड़ अन्यत्र युक्त नहीं होती। अभ्रादेव से लेके अप्स सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे बिना भाई की कन्या अपनी प्रीति से चाहे हुए पति को आप प्राप्त होती, वह जैसे न्यायाधीश राजा राजपत्नी और धन आदि पदार्थों के विभाग करने के लिए न्यायासन अर्थात राजगद्दी को जैसे हंसमुखी स्त्री आनंद युक्त पति को प्राप्त होती है और अच्छे रूप से अपने हाव भाव को प्रकाशित करती है, वैसे ही ये प्रातः समय की वेला है, ये समझना चाहिए। स्वसा से लेके एवरा आठवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। छोटी बहन जेठी बहन के वर्तमान हाल को जान आप संबर विवाह के लिए दूर भी ठहरे हुए अपने अनुकूल पति का ग्रहण करें। जैसे शांत पतिव्रता स्त्री अपने अपने पति को सेवन करती है, वैसे अपने पति का सेवन करे। जैसे सूर्य अपनी कांति के साथ और कांति सूर्य के साथ नित्य अनुकूलता से वर्ते, वैसे ही स्त्री पुरुष हों। आसाम से लेके उषास नौवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
जैसे बहुत बहनें दूर दूर देश में विवाही हुई होती, उनमें कभी किसी के साथ कोई मिलती और अपने व्यवहार को कहती है, वैसे पिछली प्रातः समय की वेला वर्तमान वेला के साथ संयुक्त होकर अपने व्यवहार को प्रसिद्ध करती है। परस से लेकर जारयंती दसवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। किसी को रात्रि के पिछले पहर में व दिन में ना से नहीं सोना चाहिए, क्योंकि नींद और दिन के घाम आदि की अधिक गर्मी के योग से रोगों की उत्पत्ति होने से तथा काम और अवस्था की हानि से जैसे पुरुषार्थ की युक्ति से बहुत धन को प्राप्त होता, वैसे सूर्योदय से पहले उठकर बलवान यत्नवान पुरुष दरिद्रता का त्याग करता है। अवयम से लेके अग्नि ग्यारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे प्रभात वेला और दिन सदैव मिले हुए वर्तमान हैं, वैसे ही वाहित स्त्री पुरुष मेल से अपना वर्ताव रखें और जिस नियम के जो पदार्थ हों उस नियम से उनको पावे, तब उनका प्रताप बढ़ता है। उत्ते से लेके मतर्याय बारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे पखेरु ऊपर और नीचे जाते हैं, वैसे प्रातः समय की वेला रात्रि और दिन के ऊपर और नीचे जाती है, तथा जैसे स्त्री पति के प्रिय आचरण को करे, वैसे ही पति भी स्त्री के प्यारे आचरण को करे। अस्तोल हमम से लेके वाजम तेरहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे प्रातः वेला अच्छे गुण, कर्म और स्वभाव वाली है, वैसे स्त्री हो और वैसे उत्तम गुण कर्म वाले मनुष्य हों, जैसे और विद्वान से अपने प्रयोजन के लिए विद्या लेवें, वैसे ही प्रीति से औरों के लिए भी विद्या देवें। ये एक सौ चौबीसवां सूक्त और नवा वर्ग समाप्त हुआ। अब सात ऋचा वाले एक सौ पच्चीसवें सूक्त का आरंभ है। प्रातः रत्न से लेके सुवीर पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जो आलस्य को छोड़ करके धर्म संबंधी व्यवहार से धन को पाके उसकी रक्षा, उसका स्वयं भोग करके दूसरों को भोग करा के और दे लेकर निरंतर उत्तम यत्न करे, वह सब सुखों को प्राप्त होवे। सुगोर सत से लेके सन्नाति दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो विद्वान पाए हुए शिष्यों को उत्तम शिक्षा अर्थात अधर्म और विषय भोग की चंचलता के त्याग आदि के उपदेश से दीर्घायु युक्त विद्या और धन वाले करता है, वह इस संसार में उत्तम कीर्ति वाला होता है। आय मध्य से लेके सुनृता भी तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
स्त्री पुरुष पूरे ब्रह्मचर्य से विद्या का संग्रह और एक दूसरे की प्रसन्नता से विवाह करके धर्म युक्त व्यवहार से पुत्र और संतानों को उत्पन्न करे और उनकी रक्षा करने के लिए गर्भवती धाई को देवे और वह इस संतान को उत्तम शिक्षा से युक्त करे। उषम शरंती से लेके विश्रत चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो पुरुष और स्त्री गृह आश्रम में एक दूसरे के प्रिय आचरण और विद्याओं का अभ्यास करके संतानों को अभ्यास कराते हैं, वे निरंतर सुखों को प्राप्त होते हैं। नाकस्य पृष्ठ से लेके पिनमते सदा पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य इस मनुष्य देह का आश्रय कर सत्पुरुषों का संग और धर्म के अनुकूल आचरण को सदा करते, वे सदैव सुखी होते हैं। जो विद्वान व जो विदुषी, पंडिता स्त्री, बालक, जवान और बुढ़े मनुष्यों तथा कन्या, युवती और बुढ़ी स्त्रियों को निष्कपटता से विद्या और उत्तम शिक्षा को निरंतर प्राप्त कराते हैं, वे इस संसार में समग्र सुख को प्राप्त होकर अंतकाल में मोक्ष को प्राप्त होते हैं। दक्षिणावत से लेकर आयु, छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो ब्राह्मण सब मनुष्यों के सुख के लिए विद्या और उत्तम शिक्षा का दान व जो क्षत्रिय न्याय के अनुकूल व्यवहार से प्रजाजनों को अवेदान या जो वैश्य धर्म से इकट्ठे हुए किए हुए धन का दान और जो शूद्र सेवा दान करते हैं, वे पूर्ण आयु वाले होकर इस जन्म और दूसरे जन्म में निरंतर आनंद को भोगते हैं। माँ प्रीनंतों से लेके शोका, सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। इस संसार में दो प्रकार के मनुष्य होते हैं, एक धार्मिक और दूसरे पापी। ये दोनों अच्छे प्रकार अलग अलग स्थान और आचरण वाले हैं। अर्थात जो धार्मिक हैं, वे धर्मात्मा के अनुकरण ही से धर्म मार्ग में चलने और जो दुष्ट आचरण करने वाले पापी हैं, वे अधर्मी दुष्ट जनों के आचरण ही से अधर्म में चलते हैं। कभी किन्हीं धर्मात्माओं को अधर्मी दुष्ट जनों के मार्ग में नहीं चलना चाहिए और अधर्मी दुष्टों को अपनी दुष्टता छोड़ करके धार्मिकों के संग में चलना योग्य है। और इस प्रकार प्रत्येक जाति के पीछे धार्मिक और अधार्मिकों के दो मार्ग हैं। उनमें धर्म करने वालों को सुख और अधर्मी दुष्टों को दुख सदा प्राप्त होते हैं। ये एक सौ पच्चीसवां सूक्त और दसवां वर्ग समाप्त हुआ। अब सात ऋचा वाले एक सौ छब्बीसवें सूक्त का आरंभ है। अमनदान से लेकर इच्छमान पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
जब तक सकल शास्त्र जानने वाले विद्वान की आज्ञा से पुरुषार्थी विद्वान ना हो, तब तक उनका राज्य के अधिकार में स्थापन नहीं करें। शतम राज्यों से लेकर ततान दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जो न्यायकारी विद्वान राजा के समीप से सत्कार को प्राप्त होते, वे यश का विस्तार करते हैं। उषमान से लेके आहर नाम तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जिस कारण सब योद्धा राजा के समीप से धन आदि पदार्थ की प्राप्ति चाहते हैं, इससे राजा को उनके लिए यथा योग्य धन आदि पदार्थ देना योग्य है, ऐसे किए बिना उत्साह नहीं होता। चतवारिंश से लेके प्रज्ञा आज चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जिनके चार घोड़ा युक्त दसों दिशाओं में रथ, शस्त्रों, अश्व सवार, लाखों पैदल जाने वाले, अत्यंत पूर्ण कोष, धन और पूर्ण विद्या, विनय, नम्रता आदि गुण हैं, वे ही चक्रवर्ती राज्य करने के योग्य हैं। पूर्वा मनु से लेके प्रजरा पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जो जनसभा, सेना और शाला के अधिकारी कुशल, चतुर, आठ सभासदों, शत्रुओं का विनाश करने वाले वीरों, गौ बैल आदि पशुओं, मित्र, धनी, वणिक जनों और खेती करने वालों की अच्छे प्रकार रक्षा करके अन्न आदि ऐश्वर्य की उन्नति करते हैं, वे मनुष्यों में शिरोमणि अर्थात अत्यंत उत्तम होते हैं। आगधिता से लेके शता छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जिस नीति अर्थात धर्म की चाल से अगणित सुख हो, वह सबको सिद्ध करनी चाहिए। उपाप से लेके अविका सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, रानी राजा के प्रति कहे कि मैं आपसे न्यून नहीं हूँ, जैसे आप पुरुषों के न्यायाधीश हो वैसे मैं स्त्रियों का न्याय करने वाली होती हूँ। और जैसे पहले राजा महाराजाओं की स्त्री प्रजात स्त्रियों की न्याय करने वाली हुई, वैसी मैं भी हूँ। ये 126वां सूक्त 11वां वर्ग और 18वां अनुवाक समाप्त हुआ। अब 11 ऋचा वाले 127वें सूक्त का आरंभ है। अग्नि से लेके सर्पिन पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जिसकी उत्तम गुण वालों में बहुत प्रशंसा, जिसका अति उत्तम शीर और आत्मा का बल हो, उस पुरुष को स्त्री पति बने के लिए स्वीकार करे। ऐसा पुरुष भी इसी प्रकार की स्त्री को भार्यापन के लिए स्वीकार करे। यजिष्ठम से लेके विषा दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, विद्वान और प्रजाजन जिसकी प्रशंसा करें, उसी आप्त सर्वशास्त्रवेता विद्वान का आश्रय सब मनुष्य करें। साही से लेकर नायते तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, मनुष्य को जानना चाहिए कि जो शत्रुओं से नहीं पराजित होता और अपने प्रशंसित बल से उनको जीत सकता है, वही प्रजा पालने वालों में शिरोमणि होता है। इन लहा से लेके चिदोत्सा चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे विद्वान जन विद्या के प्रचार से मनुष्यों के आत्माओं को प्रकाशित करके सबको पुरुषार्थी बनाते हैं, वैसे न्यायाधीश विद्वान प्रजाजनों को उद्यमी करते हैं। तमस्य से लेके अजरा पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे चंद्रमा तारागण और औषधियों को पुष्ट करता है, वैसे सज्जनों को प्रजाजनों का पालन पोषण करना चाहिए। जैसे संतानों को पिता माता तृप्त करते हैं, वैसे सब प्राणियों को हम लोग तृप्त करें। साही से लेके पंथाम छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य धर्म से इकट्ठे किए हुए पदार्थों का भोग करते हुए प्रजाजनों में धर्म और विद्या आदि गुणों का प्रचार करते हैं, वे दूसरों से धर्म मार्ग का प्रचार करा सकते हैं। द्विता से लेकर मेधिरा सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो विद्यार्थी विद्वानों से नित्य विद्या मांगे, उनके लिए विद्वान भी नित्य ही विद्या को अच्छे प्रकार देवें, क्योंकि इन देने लेने के तुल्य कुछ भी उत्तम काम नहीं है। विश्वासाम से लेके वया आठवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जब तक पक्षपात रहित समग्र विद्या को जाने हुए धर्मात्मा विद्वान राज्य के अधिकारी नहीं होते हैं, तब तक राजा और प्रजाजनों की उन्नति भी नहीं होती है। तो हम अग्रे से लेकर नाजरा नौवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य शरीर और आत्मा के बल से युक्त अच्छे प्रकार ज्ञाता, विद्या और धन प्रकाश युक्त संतानों वाले होते हैं, वे सुख करने वाले होते हैं। प्रभु से लेके ऋषु नाम दसवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे विद्वान जन विद्या प्राप्ति के लिए अच्छा यत्न करते हैं, वैसे इस संसार में मनुष्यों को प्रयत्न करना चाहिए। सानों से लेके नाशवसा ग्यारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। विद्यार्थियों को चाहिए कि सकल शास्त्र पढ़े हुए धार्मिक विद्वानों को की प्रार्थना और सेवा पर पूरी विद्याओं को पावे, जिससे राजा और प्रजाजन विद्यावान होकर निरंतर धर्म का आचरण करें। ये एक सौ सत्ताईसवां सूक्त और तेरहवां सर्ग समाप्त हुआ। अयम से लेके इलस पदे पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो विद्या की इच्छा करने वालों के अनुकूल चाल चलन चलने वाला, सुशील, धर्मयुक्त व्यवहार में अच्छी निष्ठा रखने वाला, सबका मित्र, सब गुणों का ग्रहण करने वाला हो, वही मनुष्यों का मुकुटमणि अर्थात अतिश्रेष्ठ होवे। तम से लेके परावत दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
विद्वान मनुष्य जैसे पवन सब मूर्तिमान पदार्थों को धारण करके प्राणियों को सुखी करता, वैसे ही विद्या और धर्म को धारण करके सब मनुष्यों को सुख देवे। अवेन से लेके सानुक्षु तीसरा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है, जैसे सूर्य और वायु सबको धारण और मेघ को वर्षा कर सब जगत का आनंद करते, वैसे विद्वान जन वेद विद्या को धारण करके औरों के आत्माओं में अपना उपदेशकों को वर्षा करके सब मनुष्यों को सुख देते हैं। ससक्रतु से लेके अजाय चौथा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो विद्वान देश देश, नगर नगर, द्वीप द्वीप, गाँव गाँव और घर घर में सत्य का उपदेश करते, वे सबको सत्कार करने योग्य होते हैं। कृत्वा से लेके हो पांचवा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो उत्तम शिक्षा और विद्या के दान से दुष्ट स्वभावी प्राणियों और अधर्म के आचरणों से निवृत्त करा के अच्छे गुणों में प्रवृत्त कराते हैं, इस संसार में कल्याण करने वाले धर्मात्मा विद्वान होते हैं। विश्व से लेके व्युन्मति छठा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जैसे सूर्य सब व्यक्त पदार्थों को प्रकाशित करके सबके लिए सब सुखों को उत्पन्न करता, वैसे हिंसा आदि दोषों से रहित विद्वान जन विद्या का प्रकाश करके सबको आनंदित करते हैं। सामनुष्य से लेकर दिवस्य धूर्ते सातवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो धर्म मार्ग में मनुष्य को उपदेश से प्रवृत्त कराते, न्यायाधीश राजा के समान प्रजाजनों को पालने, डाकू आदि दुष्ट प्राणियों से जो डर उनको निवृत्त कराने वाले विद्वानों के मित्रजन हैं, वे ही अंध परंपरा अर्थात कुमार के रोकने वाले होने के योग्य होते हैं। अग्नि से लेकर व्यूस यवा, आठवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। हे मनुष्यों, विद्वान लोग जिसकी सेवा और संग से विद्या आदि गुणों को पाते हैं, उसकी सेवा और संग से तुम लोगों को चाहिए कि इनको पाओ। ये एक सौ अट्ठाईसवां सूक्त और पंद्रहवां वर्ग पूर्ण हुआ। ऋग्वेद अब ग्यारह ऋचा वाले एक सौ उनतीसवें सूक्त का आरंभ है। यम से लेके वेद साम, पहला श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो विद्वान जन सब मनुष्यों को विद्या और विनय आदि गुणों से प्रवृत्त कराते हैं, वे सब ओर से चाहे हुए पदार्थों को सिद्ध कर सकते हैं।
स से लेके वाजी नाम दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो विद्वान और न्यायाधीशों के साथ राजधर्म को प्राप्त करते, वह प्रजाजनों में आनंद को अच्छे प्रकार देने वाले होते हैं। दसमों से लेके समत तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य सब मनुष्यों के लिए मित्र भाव से सत्य का उपदेश करते व धर्म का सेवन करते, वे परम सुख के देने वाले होते हैं। अस्माकम से लेके यम चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्य को चाहिए कि जितना सामर्थ्य हो सके उतने से बहुत मित्र करने को उत्तम यत्न करे, परंतु अधर्मी दुष्ट जन मित्र ना करने चाहिए और ना दुष्टों में मित्रपन का आचरण करना चाहिए। ऐसा होने पर शत्रुओं का बल नहीं बढ़ता है। निशु से लेके अच्छ पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्यों की बुद्धि को उत्तम रक्षा से बढ़ाकर पाप कर्मों में अश्रद्धा उत्पन्न करता, वही सभी को सुख को पहुँचा सकता है। प्र से लेके स्त्रवित छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। अध्यापक विद्वान जो शुभ गुण कर्म स्वभाव वाले विद्यार्थी हैं, उनके लिए प्रीति से विद्याओं को देवे, निंदा करने वाले चोरों को निकाल देवे और आप भी सदैव धर्मात्मा हो। वनेम से लेके होती भी सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। माता और पिता आदि को व विद्वानों को चाहिए कि अपनी संतानों को इस प्रकार उपदेश करें कि जो हमारे धर्म के अनुकूल काम हैं वे आचरण करने योग्य, किंतु और काम आचरण करने योग्य नहीं। ऐसे सत्य आचरणों और परोपकार से निरंतर ऐश्वर्य की उन्नति करनी चाहिए। प्रप्रा से लेके वक्षति आठवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो दुष्टों के संग को छोड़ सत्संग से कीर्तिमान होकर अति प्रशंसित सेना से प्रजा की रक्षा करते हैं, वे उत्तम ऐश्वर्य वाले होते हैं। तम ना इंद्र से लेके पादमिष्ट भी नौवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। उपदेशकों को चाहिए कि धर्म के अनुकूल मार्ग से आप प्रवृत्त होकर और सबको प्रवृत्त कराकर अपने उपदेश के द्वारा समीपस्थ और दूरस्थ पदार्थों का संग करके भ्रम मिटाने और सत्य विज्ञान की प्राप्ति कराने से सबको निरंतर अच्छी रक्षा करें। तम ना इंद्र से लेकर चिद्रिव दसवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्य को यही महिमा है कि श्रेष्ठों की पालना और दुष्टों की हिंसा करना। पाही से लेके जीनन द्वसो ग्यारहवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
यही विद्वानों का प्रशंसा करने योग्य काम है जो पाप का खंडन और धर्म का मंडन करना, किसी को दुष्ट का संग और श्रेष्ठ जन का त्याग नहीं करना चाहिए। अब दस ऋचा वाले एक सौ तीसवें सूक्त का आरंभ है। इंद्र से लेके वाज सात पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। समस्त राज प्रजाजन पिता और पुत्र के समान इस संसार में व्रत कर पुरुषार्थी हूँ। पीवा से लेके सूर्यम, दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ है, जो बड़े साधन और छोटे साधनों और आयुर्वेद अथवा वैद्यक विद्या की रीति से बड़ी बड़ी औषधियों के रसों को बनाकर उनका सेवन करते वे आरोग्यवान होकर प्रयत्न कर सकते हैं। अविंद्व से लेके परिवृत्ता तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो योग के अंग धर्म विद्या और सत्संग के अनुष्ठान से अपनी आत्मा में स्थित परमात्मा को जाने वे सूर्य जैसे अंधकार को वैसे अपने संगियों की अविद्या छुड़ाकर विद्या के प्रकाश को उत्पन्न करके सबको मोक्ष मार्ग में प्रवृत्त करा के उन्हें आनंदित कर सकते हैं। दादृशानों से लेके निवृशासी चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य प्रमाद और आलस्य आदि दोषों को अलग करके संसार में गुणों को निरंतर धारण करते हैं, वे सूर्य की किरणों के समान या अच्छी शोभा को प्राप्त होते हैं। तम वृथा से लेके विश्वदोहसा पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो पुरुष गमों के समान सुख, रथ के समान धर्म के अनुकूल मार्ग का अवलंबन करके धार्मिक न्यायाधीश के समान होकर सबको अपने समान करते हैं, वे संसार में प्रकाशित होते हैं। इमाम ते से लेके सात छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो उपदेश करने वाले धर्मात्मा विद्वान जन से समस्त विद्याओं को पाकर विस्तार युक्त बुद्धि अर्थात सब विषयों में बुद्धि फैलाने वाले होते हैं, वे समग्र ऐश्वर्य को पाकर रथ, घोड़ा और धीर पुरुष के समान धर्म के अनुकूल मार्ग को प्राप्त होकर कृतकृत्य होते हैं। भिनत पुरुष से लेके धन्योजसा सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो शत्रुओं को जीतते, अतिथियों का सत्कार करते और धर्म को विद्या और गुण देते हुए वर्तमान हैं, वे सूर्य जैसे मेघ को वैसे समस्त ऐश्वर्यों को धारण करते हैं।
इंद्र से लेके नियोष्टि आठवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्य को चाहिए कि श्रेष्ठों के गुण कर्म स्वभावों को स्वीकार और दुष्टों के गुण कर्म स्वभावों का त्याग करके श्रेष्ठों की रक्षा और दुष्टों को ताड़ना दे करके धर्म में राज्य की शासना करें। श्रश चक्रम से लेके तुर्वणी नौवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो सूर्य के तुल्य विद्या, विनय और धर्म का प्रकाश करने वाली सबकी उन्नति के लिए अच्छा यत्न करते हैं, वे भी उन्नति युक्त होते हैं। सानों से लेकर ध्यो दसवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। राजपुरुषों को सूर्य के समान विद्या, उत्तम शिक्षा और धर्म के उपदेश से प्रजाजनों को उत्साह देना और उनकी प्रशंसा करनी चाहिए और वैसे ही प्रजाजनों को राजजन वर्तने चाहिए। ये एक सौ तीसवां सूक्त और उनतीसवां वर्ग पूर्ण हुआ, उन्नीसवां वर्ग पूर्ण हुआ। अब सात ऋचा वाले एक सौ इकतीसवें सूक्त का आरंभ है। इंद्रियाज से लेके मनुष्य पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्यों को जानना चाहिए कि जितना कुछ यहाँ कार्य कारणात्मक जगत और जितने जीव वर्तमान हैं, ये सब परमेश्वर का राज्य है। विश्वेश्वर से लेके आयव दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्य को चाहिए कि विद्वान जन जिस सच्चिदानंद स्वरूप नित्य शुद्ध बुद्ध और मुक्त स्वभाव सर्वत्र एक रस व्यापी सबका आधार सब ऐश्वर्य देने वाले एक द्वैत की जिसकी तुल्यता या दूसरा नहीं, उस परमात्मा की उपासना करते वही निरंतर सबको उपासना करने योग्य है। वीतवा से लेके सुचा भवम तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो पुरुष और स्त्री सब जगत को प्रकाशित करने, उत्पन्न करने, धारण करने और देने वाले सर्व अंतर्यामी जगदीश्वर ही का सेवन करते हैं, वे निरंतर सुखी होते हैं। विदुष्टे से लेके इमा अपा चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो धर्मात्मा सज्जनों के प्रभाव को जान करके धर्म आचरण करते हैं, वे दुष्टों को सिखा सकते हैं, अर्थात उनकी दुष्टता दूर होने को अच्छी शिक्षा दे सकते हैं।
आदित्य से लेके सन्निशनत पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य प्रजा की रक्षा करने में अधिकार पाए हुए हैं, वे धर्म के साथ प्रजा पालने की इच्छा करते हुए उत्तम यत्नमान हो। और तो नौ से लेके नए बीस छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जैसे सूर्य से प्रकट हुई प्रभात वेला से जागे हुए जन सूर्य के प्रकाश में अपने अपने व्यवहारों का आरंभ करते हैं, वैसे विद्वानों से सुबोध किए मनुष्य विशेष ज्ञान के प्रकाश में अपने अपने कामों को करते हैं। जो दुष्टों की निवृत्ति और श्रेष्ठों की उत्तम सेवा व नवीन पढ़े हुए विद्वानों के निकट से विद्या का ग्रहण करते हैं, वे चाहे हुए पदार्थ की प्राप्ति में सिद्ध होते हैं। तम से लेके दुर्मति सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जो धार्मिक राजा और प्रजा जन हों, वे सब चतुराइयों से द्वेष वैर करने और प्राय माल हरने वाले दुष्टों को मार धर्म के अनुकूल राज्य की शिक्षा और बेखटके मार्ग कर विद्या की वृद्धि करें। ये एक सौ इकतीसवां सूक्त और बीसवां वर्ग समाप्त हुआ। त्वया से लेके भरे कृतम पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। सब मनुष्यों को चाहिए कि धार्मिक सेनापति के साथ प्रीति और उत्साह करके शत्रुओं को जीत करके अति उत्तम धन का समूह सिद्ध करे और सेनापति समय समय पर अपनी वक्तृता से शूरता आदि गुणों का उपदेश करके शत्रुओं के साथ अपने सैनिक जनों का युद्ध करावे। सज्जेशी से लेकर रात्य दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो सभापति सब शूरवीरों का अपने समान सत्कार करता है, वह शत्रु को जीत करके सबके लिए सुख दे सकता है। संसार में अपने पदार्थ औरों के लिए और औरों के अपने लिए करने चाहिए। ऐसे एक दूसरे से मैं प्रीति के साथ विरोध छोड़ उत्तम जय प्राप्त करनी चाहिए। तत्व से लेके गवेषण तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो सत्य गुणों में प्रीति करते हैं, वे विद्वान होते और जो विद्वान हों, वे सूर्य के प्रकाश से सब पदार्थों को हाथ में आंवले के समान देख सकते हैं। नो इत्था से लेके चिद्व्रतम चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है, जिसके राज्य में दुष्ट वचन कहने वाले चोर और व्यभिचारी नहीं है, वे चक्रवर्ती राज्य करने को समर्थ होते हैं। सम से लेके नाधित्य पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
जो विद्वानों के संग और सेवा में विद्याओं को पाकर पुरुषार्थ से परम ऐश्वर्य की उन्नति करते हैं, वे सब ज्ञानवान पुरुषों को सुख युक्त कर सकते हैं। युवम से लेके विश्वत छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। सेना पुरुषों को जो सेनापति आदि पुरुषों के शत्रु हैं, वे अपने भी शत्रु जानने चाहिए। शत्रुओं से परस्पर फूट को न प्राप्त हुए धार्मिक जन उन शत्रुओं को विदीर्ण करके प्रजाजनों की रक्षा करें। ये एक सौ बत्तीसवां सूक्त और इक्कीसवां वर्ग समाप्त हुआ। अब सात ऋचा वाले एक सौ तैंतीसवें सूक्त का आरंभ है। उभय से लेके अशेरन पहला श्लोक जिसका भावार्थ है, सब मनुष्यों को ये निरंतर इच्छा करनी चाहिए कि सत्य व्यवहार से राज्य की उन्नति, पवित्रता, शत्रुओं की निवृत्ति और निर्वैर निर्शत्रु राज्य हो। अभी से लेके पदा दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार ही, जो अपने बल की उन्नति करके शत्रुओं के बलों को छिन्न भिन्न कर उनको पैर से दबाता है, वह राज्य करने के योग्य होता है। अवासाम से लेके अर्म की तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। सेनावीरों को चाहिए कि शत्रुओं की सेनाओं को अतीव दुख से जाने योग्य गढ़ों आदि से युक्त स्थान में गिरा कर मारे। यासो तिस्त्र से लेकर ते मनाईती चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्यों को चाहिए कि ऐसा बल बढ़ावे जिससे एक ही वीर पचास दुष्ट शत्रुओं को जीते और अपने बल की रक्षा करे। पिशंग से लेकर नी बर्ह्य पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। राजपुरुषों को चाहिए कि दुष्ट शत्रुओं को निर्मूल करके सब सज्जनों को निरंतर बढ़ावे। अवर मह से लेके सत्य भी छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। धार्मिक पुरुष को नीचेपन की निवृत्ति और उत्तमता का प्रचार करके प्रशंसित बल की उन्नति के लिए शूरवीर पुरुषों से प्रजाजनों को अच्छे प्रकार रक्षा करके दस प्राण और एक जीव से दस इंद्रियों के समान पुरुषार्थ करके यथा योग्य पदार्थों की वृद्धि प्राप्त करने योग्य है। वनौती से लेके भुवम सातवां श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो सब में मित्रता की भावना कराकर सबके शत्रुओं की निवृत्ति कराते हैं, वे सबके सुख कराने वाले होकर सबके लिए बहुत सुख दे सकते हैं। ये एक सौ तैतीसवां सूक्त, बाईसवां वर्ग और उन्नीसवां अनुवाक पूर्ण हुआ। अब छह ऋचा वाले एक सौ चौंतीसवें सूक्त का आरंभ है। आत्मा से लेके दामने पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है।
विद्वान लोग सर्व प्राणियों में प्राण के समान प्रिय होकर अनेक घोड़ों से जुते हुए रथों से आवे जावे। मंदंतों से लेके धिया दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य विद्वानों का सेवन करते और सत्य का उपदेश करते हैं, वे शीर और आत्मा के बल को कैसे नहीं प्राप्त होंगे? वायु से लेके वास्योशा तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जब पवन के समान अच्छा यत्न करते और उत्तम धर्मात्मा के समान मनुष्यों को बोध कराते हैं, वे सूर्य और पृथ्वी के समान प्रकाश और सहनशीलता से युक्त होते हैं। तो भ्यम से लेके वक्षनाभ्य चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य किरणों के समान न्याय के प्रकाश और अच्छी शिक्षा युक्त वाणी के समान वक्तृता, बोलचाल और नदी के समान अच्छे गुणों की प्राप्ति करते वे समग्र सुख को प्राप्त होते हैं। तो भ्यम से लेके धर्मना पांचवा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। मनुष्य की योग्यता है कि जो जिनकी रक्षा करे, उनकी वे भी रक्षा करें। दुष्टों की निवृत्ति से ऐश्वर्य को चाहें और कभी दुष्टों में विश्वास नहीं करें। पन्नों से लेके अशीरम छठा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। राजपुरुषों को चाहिए कि ब्रह्मचर्य और उत्तम औषध के सेवन और योग्य आहार विहारों से शीर आत्मा के बल को उन्नति करके धर्म से प्रजा की पालना करने में स्थिर हों। ये एक सौ चौंतीसवां सूक्त और तेईसवां वर्ग पूर्ण हुआ। अब नव ऋचा वाले एक सौ पैंतीस से सूक्त का आरंभ है। सतीर्ण से लेके अस्थिरन पहला श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। विद्या और धर्म को जानने की इच्छा करने वाले मनुष्यों को चाहिए कि विद्वानों को सदा बुलाया करें। उनकी सेवा और संग से विशेष ज्ञान की उन्नति करके नित्य आनंद युक्त हों। तो भ्याय सोमा से लेके अस्मियों दूसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो मनुष्य प्रशंसित कपड़े गहने पहने हुए सुंदर रूपवान अच्छे आचरण करते हैं, वे सर्वत्र प्रशंसा को प्राप्त होते हैं। आ नौ से लेके अयंसत तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। राजपुरुषों को चाहिए कि शत्रु के बल से चौगुना व अधिक बल करके दुष्ट शत्रु के साथ युद्ध करें और वे प्रतिवर्ष प्रजाजनों से जितना कर लेना योग्य हो उतना ही लेवें तथा सदैव धर्मात्मा विद्वानों की रक्षा करें और उनकी सेवा करें।
आवाम से लेके गतम चौथा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जैसे पवन और बिजली सब में अभिव्याप्त होकर सब वस्तुओं का सेवन करते, वैसे सज्जनों को चाहिए कि ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए सब साधनों का सेवन करें। आवाम से लेके युवम पांचवा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो उपदेश करने और पढ़ाने वाले मनुष्यों की बुद्धियों को शुद्ध करके अच्छे सिखाए हुए घोड़ों के समान पराक्रम युक्त कराते वे आनंद सेवने वाले होते हैं। इमे वाम से लेके आत्यव्यया छठा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। हे मनुष्य, जिसके सेवन से दृढ़ और आरोग्य युक्त देह और आत्मा होते हैं तथा जो अंतःकरण को शुद्ध करते, उनका तुम नित्य सेवन करो। अतिवायु से लेके अध्वरम सातवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। मनुष्य लोग जिस देश का स्थान में शास्त्रवेता आप्त विद्वान सत्य का उपदेश करें, उनके स्थान पर जाके उनके उपदेश को नित्य सुना करें, जिससे विद्यायुक्त वाणी और सत्य विद्वान विज्ञान और धर्म ज्ञान को प्राप्त हुए। अत्रा से लेके धेनुआ आठवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो सब मनुष्यों से श्रेष्ठ मनुष्यों के संग की कामना और आपस में प्रीति की जाए तो उनकी विद्या बल की हानि और वेद बुद्धि न उत्पन्न हो। इमे ये से लेके दुर्निन तव नौवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। राजपुरुषों को चाहिए कि बाहुबल युक्त शत्रुओं से न डरने वाले वीर पुरुषों को सेना में सदैव रखें, जिससे राज्य का प्रताप बढ़ा रहे। ये एक सौ पैंतीसवां सूक्त और पच्चीसवां वर्ग समाप्त हुआ। अब सात ऋचा वाले एक सौ छत्तीसवें सूक्त का आरंभ है। प्रसुज्येष्ठम से लेके चिदाधृषे पहला श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जो बहुत काल से प्रवृत्त पढ़ाने और उपदेश करने वालों के समीप से विद्या और अच्छे उपदेशों को शीघ्र ग्रहण करते, वे चक्रवर्ती राजा होने के योग्य होते हैं और ना इनका ऐश्वर्य कभी नष्ट होता है। आदर्शी से लेके बृहद्वय दूसरा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जैसे सूर्य के प्रकाश से भूमि पर मार्ग दिखते हैं, वैसे ही उत्तम विद्वानों के संग से सत्य विद्वानों का प्रकाश होता है और जैसे पखेरु उत्तम आश्रय स्थान पाकर आनंद पाते हैं, वैसे उत्तम विद्याओं को पाकर मनुष्य सदा सुख पाते हैं। ज्योतिषमती से लेके यात यज्ञ तीसरा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। जो सूर्य प्राण और योगी जन के समान सचेत होकर विद्या, विनय और धर्म से सेना और प्रजाजनों को प्रसन्न करते हैं, वे अत्यंत यश पाते हैं। अयम से लेके यदि महे चौथा श्लोक जिसका भावार्थ इस प्रकार है। इस संसार में जैसे शास्त्रवेता विद्वान धर्म के अनुकूल व्यवहार से ऐश्वर्य की उन्नति कर सबके उपकार करने वाले कार्य में खर्च करते व जैसे सत्य को जानने की इच्छा करने वाले धार्मिक विद्वानों को याचते, अर्थात उनसे अपने प्रिय पदार्थ को मांगते, वैसे सब मनुष्य अपने ऐश्वर्य को अच्छे काम में खर्च करें और विद्वान महाशयों से विद्याओं की याचना करें। यो मित्राय से लेके व्रतम पांचवा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। विद्वान जन को लोग धर्म और अधर्म को जानना चाहें तथा धर्म का ग्रहण और अधर्म का त्याग करना चाहें, उनको पढ़ा और उपदेश करके विद्या और धर्म आदि शुभ गुण, कर्म और स्वभाव से सब ओर से शोभित करें। नमो दिव्य से लेके सचे मही छठा श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। मनुष्यों को विद्वानों के समान चाल चलन कर पदार्थ विद्या के लिए प्रवृत्त होकर तथा प्रजा और ऐश्वर्य को पाकर निरंतर आनंद युक्त होना चाहिए। उत्ती देवानाम से लेके व्यम छह सातवां श्लोक जिसका भवार्थ इस प्रकार है। जैसे इस संसार में पृथ्वी आदि पदार्थ सुख और ऐश्वर्य करने वाले हैं, वैसे ही विद्वानों की सिखावट और उनके संग हैं। इनसे हम लोग सुख और ऐश्वर्य वाले होकर निरंतर आनंद युक्त हों। ये rig veda में दूसरे अष्टक में पहला अध्याय और छब्बीसवां वर्ग तथा प्रथम मंडल में एक सौ छत्तीसवां सूक्त पूर्ण हुआ।